हलो इस्टुदेंट्स कैसे हैं आप लोग फिल बेटर केमिकल काइनेटिक्स तोटिकल पॉर्शन और उसके बाद उससे रिलेक्टेड निमेरिकल एवरेज रेट और अभी हम ओडर और एवरेज रिलेक्टेड निमेरिकल पॉर्शन पीछे वाली क्लास से कंटियूर कर रहे है कोई डाउट से हैं तो प्लीज आई बटन पर क्लिक करके पीछे वाली क्लासीज को आप जोइन कीजिए और आज की फिर क्लास में मैं आप रोगों के साथ हूँ एक्सरसाइज की कुछ और क्यूशन लेक्टे जो ओर और रेट और एवरेज डेट से रिलेटेड है आपके सा क्लीए पर एक्सरसाइज के प्लास में इस होगा है मैं यह इस पर्तिकूछ और रेक्सरसाइज से घ्रीकूलार स्मुड़ी अद्र लेकशन का रेट त्यूशन में क्या मुले में जब आप put up करेंगे तो हमारे पास 3 equations बनेंगे first अपने पास और है 5.07 into 10 raise to power minus 5 is equal to k a की concentration point 2 power x and b की concentration point 3 power y equation number 1 second 5.07 into 10 raise to power minus 5 is equal to k 0.22 power x and 0.12 power y equation number 2 और similarly equation third भी बन सकते हैं यहां पर 1.4 into 10 raise to power minus 4 is equal to k and 0.4 to power x and 0.05 to power y equation number third इस equation में जो rate equals left and values उनको अपन similar करने comparison करना पड़ेगा छोटे और बड़ेगा तो उसके लिए इनकी powers हम सेम कर लेते हैं जिसे ही हमें दे रहे हैं 10 raise to power 455 इसको हम sort out करें तो 10 raise to power 5 में इसको अपन convert करेंगे तो 10 raise to power 5 में convert करेंगे तो यह अपने पास आएगा इसमें 14.3 10 raise to power minus 5 हो जाएगा मैंने इस value को change कर लिए है बेटा raise to power minus 5 में convert किया इसको समझ रहे हूंगे आप यह equation 3 हैं किनी भी तो equation को initial हम divide कर सकते हैं बट उसमें एक थोड़ा सा comparison कर लेते हैंगी at least उसमें maximum values क्या होने ची है match करनी ची है similar और होने ची है cancellation में चली जाए तो equation first और second को जब हम divide कर रहे हैं तो first and second को equation first divided by equation second first को second से divide किया तो right hand में values same थी 1 हो गया is equal to k2 k cancel हो रहा है y की value 1 का बात है जब power 1 होती y की value 1 होगी तो यहां पर 3 is equal to 3 होगा y की value 2 है तो 3 to power 2 मतले equal to 9 होगा बट यहां पर 1 है तो आप समझ जहें since 3 to power 0 is equal to क्यों होता है 1 होता है सब जानते हैं यह लोग तो यहां पर y की value कितने आगे अपने पास जो 0 होगे तो यह b के respect में तो क्या होगा है 0 order reaction होगे simple है then y की value आगे अब another 2 equations को ले लीजिए 2 and 3 को ले लीजिए 1 and 3 को ले लीजिए इसमें बड़ी value कौन सी है तो आप equation 3 है वो बड़ा है तो equation 3 को हम divide कर रहे है equation 3 divided by equation 2 divide करेंगे इसको आप तो कितना रहा है 14.3 into 10 raise to power minus 5 divided by 5.07 into 10 raise to power minus 5 is equal to यहां पर value क्या है power 0 तो यह value 1 हो जाएगी यह value क्या है power 0 तो value 1 तो यह value रखें और नहीं रखें power 0 रहने तो value क्या हो नहीं हो नहीं है तो अपने पास फिर finally value क्या बज़ेगा 4 upon 2 रहे गए डिवाट करेंगे आप इसको 4 upon 2 से क्या आएगा है 2 and 22 power क्या हो गया इसमें x हो गया इस पूरी value को जब हम sort out करतें तो मारे पास इसमें आएगा 2.82 इसको डिवाट करने पर आगए इसमें is equal to 22 power x अब यह complete multiple होता जैसे 4 होता तो 22 power 2 हो तो 4 हो जाएगा 22 power 8 हो तो 3 हो जाएगा वर यह complete multiple नहीं है जब complete multiple नहीं है 2 का तो हमें इसमें क्या करना x की value calculate करने के लिए इसमें log procedure पे जाना पड़ेगा और log procedure पे जाने पे क्या होगा है 22 power 2 raise to power x is equal to 2.82 2.82 आ रहा है और इसमें x की value calculate करने के लिए हमें इस procedure को कहा जाना पड़ेगा log procedure में जाना पड़ेगा तो अपने पास आएगा तो अपने पास आएगा इसमें log लेने पे x log 2 is equal to क्या होगा log 2.82 आएगा इसमें ठीक है then x is equal to log 2.82 divided by log 2 यह values जब आपन calculate करेंगे इसकी value अपने पास आती है 1.49 log 2.82 की value जो given है यह आपन calculate करेंगे वह values और log 2 की values को जब sort out करते हैं तो आपने पास x की value कितने होगी 1.49 आती है तो इसको round up करने पे x की value कितने होगी 1.5 होगी ठीक है तो B के respect में reaction क्या हो थी 0 order और A के respect में reaction क्या होगी 1.5 होगी तो finally इस particular reaction का rate आप कैसे लिखोगे rate is equal to K A raise to power 1.5 and B raise to power 0 यह particular reaction का क्या हो गया order हो गया A के और B के respect में overall order भी आप बता सकते है इस particular reaction का overall order क्या होगा इसमें अपने पास 1.5 और इसको plus करेंगे तो यह दोनों क्या हो जाएगा 1.5 हा जाएगा यह simple question है को doubt नहीं है साहिए बहुत simple procedure था आप easily इसको कर पाए Okay students, question 10 के बाद हम next question 11 पे आरे हैं उस particular equation के according अपने को rate law rate constant calculate करने है और इसमें A और B की concentration के respect में B की formation rate provide करवाई है D की formation rate हो या C की formation rate या A या B की क्या हो decomposition rate इन सोट उस बंदे ने formation rate के विहापे में क्या है एक्चु ने उसने में rate provide करवाई है तो इस particular reaction का rate हम calculate करें rate is equal to K A power and B to power X and Y इसमें पर लिख सकते हैं clear है then rate इन चारों values से put up करके इन चार equation बनाएंगे वो चार equation कौन कौन से होगे अपने पास तो ये चारों equation बनी है इन चार equation में आपको एक link या एक relation डवलप करके उनको internally divide करना है और internally divide करेंगे तो एक link जो मेरे को समझ भी आ रहा है कि equation B B बाले ट्रम सेम है और इसमें A के ट्रम सेम है तो ये तो internally divide होगी equation 2 और 3 और 1 और 4 अपस में होगी तो इसको जब अपन divide करते है equation 4 divided by equation 1 4th equation था आपके बास 2.4 into 10 raise to power minus 2 divided by 6.0 into 10 raise to power minus 3 is equal to k2 k cancel 0.1 0.4 थी हो गया 4 upon 1 power axis में और ये values क्या होगी same values है 0.1 0.1 और y2 y क्या होगी cancel हो गया इसको जब हम sort out करेंगे 6.4 तो इसको sort out करने पर अपने पास value कितनी आ रही है 24 7 12.5 12.24 और 12.5 10.24 तो इसको sort out करने पर अपने पास आ रहा है 4 और ये भी क्या रहा 4 power axis हो रहा है इसको sort out करेंगे तो अक्सी value क्या होगी since 4 raise to power 1 is equal to 4 therefore अक्सी is equal to 1 अक्स के respect में value आ दिया अपने पास ठीक है ये किसे है equation 4 को first से divide करने पर आ है 2.8 10 raise to power minus 1 divided by 7.2 into 10 raise to power minus 2 is equal to ये values दोनों same है cancel हो गया k2k cancel हो गया यहाँ आपने पास क्या है 4 upon 2 4 upon 2 means क्या हो गया 2 and power कितना हो गया y और वैसे भी इनकी values क्या थी 1 थी same cancel हो जाएगा इसको जब हम divide करें तो ये completely इसे divide हो रहा है कितना 0.2 10 to power minus 2 ये इसे complete divide हो रहा 4 time ठीक है is equal to 2 to power y हो गया यहाँ पर since 2 to power 2 is equal to कितना 4 therefore y is equal to 2 हो गया 2 तो x और y means इन दोनों चार equation से हम क्या कर सकते है इनके orders a के respect लें b के respect में इसका order find हो गया तो finally इसे क्या बना इसमें दोनों value जब अपने पास x और y के respect में आ गई ये x और इसके respect में वेलुआ है therefore rate is equal to के a2 power 1 हो रहा है और b2 power क्या हो गया 2 हो गया overall order of reaction 1 plus 2 is equal to 3 अब आपको calculate करना है इसमें rate लो तो इसका calculate होगे अब इसमें rate constant और calculate करना है तो rate constant कैसे calculate होगा जो ये values है उन values को हम sort out कर सकते हैं क्या करेंगे आप by equation first equation first में values क्या थे अपने पास 10 raise to power minus 3 is equal to k और ये पूरी value अपने पास कितने होगी 10 raise to power minus 3 होगी बेटा समझ पार है आप इसको 0.12 power 0.12 power तो ये होगे 10 raise to power minus 1 ये पूरी value ज़रा आगे so out 10 raise to power minus 3 minus 3 cancel हो गया तो finally k की value अपने पास क्या है 6.0 आ गया ये इसमें हमारे पास k की value आ जाएगी ठीक है अब क्यूस्टन अपना रहे है 12 पे इसमें क्या कर रहे है एक particular reaction है A के respect में first order और B के respect में क्या है zero order है और ये जो कुछ values है unknown values हैं ये हमें क्या करने हैं calculate करनी है तो इस particular reaction का हम rate calculate कर सकते है rate is equal to k but A के respect में इसमें first order दिया और B के respect में zero order है तो इसका rate low या rate expression बन गया इसी के according अपने equation first को complete कर लेते है rate 2.8 into 10 raise to power minus 2 and k A 0.1 and 0.1 to power 0 इस particular से क्या आगा rate constant calculate कर सकते है 2.8 into 10 raise to power minus 2 is equal to k यह पूरी value complete 1 हो गया और यह 10 to power minus 1 तो finally k की value अपने पास के ताम है 2.8 into 10 raise to power minus 1 यह यहां से क्या आगा अपने बाद k की value आजाएगे इस k की value के भीहा पे हम क्या calculate कर सकते है इसमें second वाली value को apply करें वापस rate की जगे कितना आजाएगा 4.8 into 10 raise to power minus 2 k की value अपन calculate कर चुगे 2.8 into 10 raise to power minus 1 a की value हम calculate कर चुगे find करनी है अपने k की value power 1 हो गया और b की value अपने पास कितना 2 power 0 यह value complete कितना हो जाएगा 1 हो जाएगा 4.8 into 10 raise to power minus 2 divided by 2.8 into 10 raise to power minus 1 ऐसे करके अपन इसमें a calculate कर सकते हैं इस ताइप से अपन calculate कर के यहाँ पर क्या होगा एक ही value आ जाएगी ठीक है इसमेलरे नेक्स्ट वाले को भी ऐसे calculate कर सकते हैं और अब रही बात इसमें की rate expression में calculate करना तो rate expression calculate rate निकालने में में कोई दिखा दिने हैं को rate expression अपने पास बना हुआ है rate expression में यह concentration रखेंगे और rate आजाएगा अपने पास ठीक है तो इस ताइप से अपने यह procedure कर सकते हैं यह अपना 12 हो गया अब अपने यह question करते है next इस particular reaction में क्या दे रहेगा first order reaction का half life period दे रहा है और half life period से हमें rate constant तो उस बंदे ने provide किया है half life हमें calculate करना होता है तो first order reaction के लिए T half का formula क्या था 0.693 divided by k बंदे ने k आपको provide किया है तो T half कैसे calculate गा 0.693 divided by k जैसे first case में 200 से divide हो जाएगा second में 693 2 से divide हो जाएगा और last ओले में क्या होगा 0.693 4 से divide हो जाएगा इस तरह इनको calculate करके हम question number 13 को भी complete कर सकते है okay students अब next point पर आ रहे हैं next question इससे आगे वाले अब next question देखे आप एक question और कर रहा हूँ है 16, 18, 19 और ले रहे हैं अपने exercise से first order reaction है जिसके लिए आपको rate constant provide क्या है उसने 60 second inverse और बंदा चारह है कि time calculate करना है 1 upon 16th होने में initial concentration को 1 upon 16th होने में कितना time डगाएगा वो आपको calculate करना है तो हमें calculate करना है first order reaction के लिए T T is equal to 2.303K log initial concentration divided by final concentration 2.303 by K 60 log initial concentration 1 final concentration कितना चारह है initial concentration आप 1 upon 16th यह होगा आपने पास 1 upon 16th इसको हम divide करते है जिरो पॉइंट 038 2.303 log 16th यह सोटा उड़ा कि 16th अब log 16th की value कहां से लेके आए पन तो यह आपको log procedure जब आपको मैंने procedure एक log और anti-log की एक class ली थी मैंने miss करने तो i button पे click easy और log procedure देखिए उसमें मैंने आपको समझायता है कि 16th को हम 2 के multiple में convert कर सकते हैं तो यह होगा आपके आपके पास log 2 to power 4 then 0.038 4 log 2 and finally हमारे पास आजाएगा 0.038 into 4 0.3010 0.038 into 04012 और इस सब को multiply करेंगे तो अपने पास क्या होगा t कि इसमें आगा यह second inverse में तो यह particular इनको multiply करने पर second इसमें हमारे पास क्या होगा answer आजाएगा इसमें चीक है यह होगा आपने पास 16th का question multiply करना easily आप कर पाऊगे next question क्या आपना इसमें first order reaction है 99% completion में जो time लग रहा है वो 90% completion के लिए just double होगा एक relation develop करना है relation derive करना है particular first order reaction के 99% completion में जो time लगेगा वो 90% completion लगेगा उनमें double का twice का relation होगा यह हमें एक relation derive करना है इसमें first order reaction के लिए हम के calculate करते है 2.303 upon t कौन सा t ले ले इसको अपन 99% consider कर लेते हैं या आप इसको यह भी चलो 99 ही ले लो या 1 और 2 लगा सकते हैं इसमें यह t 99% वाला है लोग initial concentration एक चलो पहले फोर्मॉला है ले लेक हैं initial concentration divided by final concentration यह इस particular reaction के लिए क्या होगा के का फोर्मॉला होगा then k is equal to 2.303 upon t 99% completion symbol दे दिया आपने इसको a या b या 99% initial concentration handed जो percentage वाले question आते हैं अपने पास एक अभी जैसे parts वाला था उसमें तो initial concentration 1 consider करेंगे तो final concentration क्या होगी 1 upon 16 हो जाती है और यहां आपन क्या कर रहे है percentage वाले questions में आपको अमेशा क्या करना है तो उस particular reaction को क्या करना है initial concentration को 100 consider कर लिए तो initial concentration 100 है 99% completion कह रहा है वो तो remaining concentration कितना हो गया 1 तो initial concentration 100 और 99% complete होगा तो final concentration कितना हो गया 1 then k is equal to 2.303 upon t 99% log 100 and k is equal to 2.303 t 99% और log 100 means 2 हो गया यह पूरी value sort out होगे k अपने पास आएगा 4.606 upon t 99% यह equation number 1 हो गया अपने पास similarly अपन यही procedure करेंगे किसके लिए 90% completion के लिए same यह formula apply करना तो अपने पास कहाएगा k is equal to 2.303 t second time जिसको आप 90 कर सकते हो 1 या B लगा के भी यूज़ कर सकते हो log initial concentration 100 है but हम completion के क्या हमारे if 90% completion हमने 90% completion consider किया है तो final concentration कितना होगे बेटा 10 then k is equal to 2.303 t 90% और यह होगे अपने पास log 10 log 10 की value 1 तो उससे अपने पास आगे k is equal to 2.303 t 90% होगे बेटा यह equation number 2 अपने पास दोनो equations को compare करेंगे on comparing equation first and second दोनों में constant या left hand side same है तो क्या relation बना 4.606 t 99% is equal to 2.303 t 90% होगे बेटा cross multiply करेंगे इसमें तो t 99% multiply by 2.303 is equal to t 90% multiply by 4.606% तो t 99% is equal to आप समझबा रहे हैं यह और यह value cancel हो रही है कितने time completely two time तो यह होगे अपने पास 2 t 90% यह relation developed हो गया कौन सा relation जो उस बन्दे ने पूछा था आपसे कि 99% completion और 90% completion में कितना time लगेगा कितना simple question है और board exam में इस type की question percentage वाले जो question हो completion या 90% completion और एक बोड़ा होता है remains 90% दोनों में अंतर है बेटा remains यह तो रहा 99% completion है 90% completion तो यह complete होगा minus करगी बताएंगे और एक बोड़ा होता है कि remains 90% इतना concentration बचा है उसमें minus नहीं करेंगे तब क्या होगा 100 by 90 होगा यह remains वर्ड यह थोड़ा देखेंगे इसमें similarly अपने पास यह question है 19th का यह कराएंगे कि किसी particular question first order reaction है उस first order reaction में 90% decomposition के लिए 40 minutes use हो रहे हैं तो उसका T हाथ क्या होगा तो T हाथ के लिए फिर हमें क्या calculate करना है rate constant calculate करना है तो rate constant की value क्या होगी k is equal to 2.303 upon T log initial concentration by final concentration then k is equal to 2.303 upon T 40% completion बता रहा है log initial concentration 100 90% completion या 90% decomposition तो remaining concentration के लिए 10 तो k is equal to 2.303 40 और log 10 log यहां से इसको sort out करेंगे तो अपने पास किस की value आगी k की value आजाती है यह कितना 2.303 upon 40 आगया अपने पास यह अपने पास k की value आजाती है इस ताइप से इसको sort out करने पर ठीक अब बंदे ने क्या पुछा है आपे t half पुछा है तो first order reaction के लिए t half होगा 0.693 upon k and t half is equal to 0.693 upon यह आपने calculate के लिए 0.057 यह इसको sort out करने पर क्यूशन आ जाएंगे तो आज की class में आपने definite छोटे छोटे numerical portion इनको complete कि होगे अभी एक type का छोटा सा क्यूशन और बचावा है यहाँ पे concentration based मैंने आपसे करवा दिया pressure वाले क्यूशन और थोड़े से hard होगे वो अपन करके class में continue करेंगे आज आप इस class के बाद अपने book से, text book से इन क्यूशन को देखिए यह आपको अलग लग कही exercise की form में पेंटेक्स की form में कहीं sold example की form मिलेंगे ओके students, good luck